मैं baking soda के लिए कुछ बेहतरीन ब्यूटी टिप्स के साथ अपना अनुभव साझा करना चाहती हूँ। आइए इसके बारे में कुछ बताते हैं। एक Best homemade face cleanser विधि। तीन से चार चम्मच baking soda लें और इसमें एक से दो चम्मच सामान्य पानी मिलाएं। एक महीन पेस्ट बनाएं और चेहरे और गर्दन पर गोलाकार गति में मालिश करें। दो तीन मिनट के लिए छोड़ दें और गर्म पानी से धो लें। दो Skin Tan हटाएं विधि। एक चम्मच baking soda में एक चम्मच पानी और सिरका मिलाकर पेस्ट बना लें। अपने चेहरे या टैन त्वचा क्षेत्र पर लगाएं। पाँच दस मिनट के लिए छोड़ दें। सामान्य पानी से धो लें। अपनी त्वचा के टैन के आधार पर इसे सप्ताह में दो बार दोहराएं। त्वचा से टैन हटाने के लिए यह सबसे अच्छा उपाय है। तीन Facial Scrub की तरह इस्तेमाल करें विधि। एक चम्मच baking soda में एक चम्मच कच्चा ऑर्गेनिक शहद लें। मिश्रण को अपने चेहरे पर गोलाकार गतियों से मालिश करें। दो मिनट के लिए छोड़ दें, फिर गुनगुने पानी से अच्छी तरह धो लें। सर्वोत्तम परिणाम के लिए सप्ताह में एक बार दोहराएं। चार प्राकृतिक डिओडोरेंट बनाएं विधि। एक चौथाई कप baking soda और अपनी पसंद के एसेंशियल ऑयल की दस से बीस बूंदें मिलाएं। नहाने के बाद इस मिश्रण को लगाएं और बाहर जाने के लिए तैयार हो जाएं। यह दिन के अंत तक रहता है। पाँच मुहासे उपचार विधि। एक चम्मच baking soda को एक चम्मच पानी में मिलाकर एक चिकना पेस्ट बना लें। थोड़ी मात्रा में पेस्ट लें। मुहासों या फुंसियों वाले क्षेत्रों पर लगाएं। दो मिनट के लिए बाहर बैठने दें। गर्म पानी से धो लें। कुछ देर बाद ठंडे पानी से धो लें। रूखी त्वचा से बचें। मॉइस्चराइजर लगाएं। टिप्स प्रयोग से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य ले लें।
Powered by Arthros Clinic, a dedicated center for arthroscopy and sports injuries.